नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सबका, मैं हूं बुक लवर और आप देख रहे हो Jaipur book tuber. और यहाँ आपको मिलती हैं बुक से रिलेटेड हर तरह की वीडियोस, वो भी हर मंडे, थर्सडे और सैटरडे को। और आज हम हमारे भाई silent patient की सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलो बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कैथी अब दिन प्रतिदिन लापरवाह होती जा रही थी, या यूँ कहें कि वो मुझे मौके दे रही थी कि मैं उसकी गलती पकड़ लूँ। उसके दिमाग में क्या चल रहा था मुझे नहीं पता। उसने आज मुझे फिर एक झूठ कहा कि वो थिएटर में रिहर्सल करने जा रही है, लेकिन जानती वो भी थी और जानता मैं भी था कि वो कहाँ जाएगी। मानना पड़ेगा, वो एक बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, उसे झूठ छुपाना भी बखूबी तरीके से आता है। लेकिन जो भी हो, सच जानते हुए भी झूठ सुनने का भी अपना ही एक अलग मज़ा है। वो घर से निकल गई और मैं सेफ डिस्टेंस मेंटेन करके उसका पीछा करने लगा। वो पार्क में पहुंची और वहाँ एक आदमी उसका इंतज़ार पहले से ही कर रहा था। वो उससे नज़दीक या इस कदर बढ़ा रही थी कि जैसे मैं नहीं बल्कि वो उसका पति हो और मैं कोई और। हाँ, मैं मानता हूँ कि हो सकता है कि शायद वो दिखने में मुझसे ज़्यादा खूबसूरत हो, लेकिन फिर भी इससे कैथरीन को हमारा रिश्ता तार तार करने की इजाज़त तो नहीं मिल जाती ना। मुझे अभी भी ये बात का पता नहीं चल पा रहा है कि वो ऐसा कर क्यों रही है। क्या वो आदमी उसे ऐसा करने के लिए मजबूर कर रहा है? लेकिन कुछ भी हो, कैथरीन को देख के ऐसा लगता तो नहीं है कि उसके साथ किसी भी तरह की ज़ोर ज़बरदस्ती हो रही है। उसे देख के लगता है कि वो शायद मुझसे ज़्यादा उस आदमी के साथ खुश है। कैथरीन को उसकी बाहों में देख मुझे लगने लगा था कि पता नहीं मुझे किस बात की सज़ा मिल रही है ये। क्यों मैं खुश नहीं रह सकता? अंत में हमेशा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? आखिर हमेशा मेरी खुशियों की ही बलि क्यों चढ़ा दी जाती है हर बार? मेरे पिता का वैशीपन मुझ पर हावी होने लगा था अब। उनकी आवाज़ मुझे सुनाई दे रही थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं। उनकी आवाज़ मुझे बार बार कह रही थी, उठो, उठो थियो, उठो, एक आदमी की तरह अभी जाओ और उसे ख़त्म कर दो। कोई तुम्हारी बीवी के साथ इस तरह का बर्ताव नहीं कर सकता। कोई तुम्हारे गृहस्थ जीवन को इस तरह से तहस नहस नहीं कर सकता। वो तुम्हारा घर बर्बाद कर देगा। उठो थियो, जाओ। लेकिन मैं एज अ थेरेपिस्ट होने के नाते खुद को काबू करने की कोशिश करने लगा। मैं एक रेपुटेड इंसान हूँ, प्रोफेशनल आदमी। मैं इस तरह की कोई दरिंदगी या फिर गंवारों वाली हरकत नहीं कर सकता। किसी को मार देना या किसी की जान ले लेना कहाँ की नैतिकता है। मुझे खुद को काबू में रखना होगा। लेकिन गुस्सा तो मुझे भी आ रहा था। एक मन मेरा भी कर रहा था कि मैं अभी के अभी इसका सर फोड़ दूँ या पुलिस में शिकायत करूँ या फिर कुछ इससे भी बुरा। क्यों ना मैं इन दोनों को ही यहीं पर ही मार डालूँ। धोखे तो मैंने अब तक बहुत खाए हैं, पर ये सबसे बुरा है। टूटा तो मैं आज से पहले भी कई बार हूँ, पर शायद इस बार मैं खुद को फिर से जोड़ नहीं पाऊँगा।
मार्टिन, मार्टिन, क्या तुम अंदर हो? मैं आज फिर से मार्टिन की आर्ट गैलरी में आया था, उससे मिलने और उससे कुछ सवाल जवाब करने के लिए, लेकिन ये जीन फेलिक्स तो मुझे कहीं दिख ही नहीं रहा है। मैं मौका पाकर अंदर चला गया एलेसिया की उस आखिरी पेंटिंग को देखने के लिए। मैं पेंटिंग को देख ही रहा था कि तभी पीछे से एक आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। ये आवाज़ थी मार्टिन की, और पता नहीं क्यों वो बड़ा नाखुश सा लग रहा था इस बार मुझे यहाँ देख के। उसने टेढ़ा सा मुँह बनाते हुए मुझसे पूछा, तुम्हें यहाँ क्या चाहिए? तुम्हें किससे काम है? मैं जो कुछ भी जानता था मैं तुम्हें वो सब कुछ बता चुका हूँ। अब तुम मुझे यूँ यहाँ हर रोज़ परेशान करने मत चले आया करो। अब बताओगे भी तुम यहाँ क्यों आए हो? मैंने कहा, मैं बस तुमसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ और कुछ नहीं। मैंने सुना है कि एलेसिया तुम्हारी आर्ट गैलरी छोड़ने वाली थी। कहीं ऐसा तो नहीं है ना कि तुमने उसका आर्ट वर्क अपने पास हमेशा के लिए रखने के लिए उसका मुंह बंद कर दिया हो, ताकि तुम्हारी एग्जीबिशन की अच्छी कमाई होती रहे? ये बात सुनने के बाद तो मार्टिन तिलमिला उठा। वो तुरंत बोला, अगर तुम्हारा यही कहना है तो मेरी अगली मीटिंग अब तुम्हारे साथ तभी होगी जब मेरा वकील मेरे साथ होगा, और तुम्हें जो भी सवाल जवाब करने हैं उसी से ही करना। मैं तुमसे किसी भी तरह की बात नहीं करने वाला, चले जाओ यहाँ से। मैं उसे शांत करने की कोशिश करने लगा, अरे अरे गुस्सा क्यों होते हो? वो तो एलिसिया ने मुझे बताया था, तो मैं बस तुमसे कंफर्म करने चले आया। क्या पता उसने ये सब ऐसे ही कह दिया हो। एलिसिया? एलिसिया ने तुमसे बात करी? एलिसिया का नाम सुनते ही उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। क्या कह रहे हो? एलिसिया वो भी तुमसे बात करे, ऐसा नहीं हो सकता। मैंने उसे शांत करते हुए कहा, अरे नहीं नहीं, उसने डायरेक्टली तो मुझसे बात नहीं करी, हाँ लेकिन उसने मुझे बात करने के लिए एक ज़रिया ढूंढ लिया, उसकी डायरी। उसने मुझे उसकी डायरी दी है पढ़ने के लिए, और उसमें इन सब बातों का जिक्र था, और तभी मुझे पता चला इन सब बातों के बारे में। इतना कहकर मैं वहाँ से निकल आया, लेकिन मार्टिन के चेहरे पर एक चिंता का भाव ठहर गया था। मैंने बाहर आकर एलिसिया के कज़न पॉल को फ़ोन करा और उससे मिलने के लिए कहा, क्योंकि मैं एलिसिया की डायरी में जो भी बात लिखी हुई थी जिस जिसके बारे में, मैं सबसे मिलके वो बातें कंफर्म करना चाहता था। हमने शाम को बार में मिलने का डिसाइड करा। मैं कैम्ब्रिज जाने वाली ट्रेन में बैठा और मैंने मैक्स को फ़ोन करा। फ़ोन उसकी सेक्रेटरी तानिया ने उठाया और वो बहाने बनाने लगी कि मैक्स यहाँ नहीं है या वो मीटिंग में है और मुझसे बात नहीं कर सकता। लेकिन जो भी हो, मुझे पीछे से मैक्स की आवाज़ें आ रही थी कि वो तानिया से ये सब बुलवा रहा है। लेकिन जब तानिया के लाख मना करने पे भी मैं नहीं माना तो उसके हाथ से मैक्स ने फ़ोन छीन लिया और मुझे खरी खोटी सुनाने लगा। मैंने उसे सिर्फ एक ही बात कही कि मेरे हाथ एलिसिया की डायरी लगी है और उसमें उसने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ लिखा है। मैं तो तुम्हें बहुत शरीफ समझता था, पर तुम तो बड़े आशिक मिजाज निकले मैक्स। इतना सुनते ही तो जैसे मानो मैक्स को सांप सूंघ गया हो। उसने कुछ नहीं कहा, बस फ़ोन कट कर दिया।
मैं कैम्ब्रिज पहुंचकर सीधा पब की तरफ जाने लगा, जहां पॉल और मैंने मिलने का डिसाइड करा था। मैं पब में एंटर हुआ और पॉल को ढूंढने लगा। वो वहीं था, लेकिन एक कोने में दरवाजे से दूर बैठा हुआ था। मैंने सोचा, मुद्दे पर आने से पहले क्यों ना थोड़ी इधर उधर की बातें कर ली जाए, ताकि उसे ऐसा ना लगे कि मैं सिर्फ उससे काम के सिलसिले में ही मिलता हूँ। लेकिन वो तो सीधे एलिसिया की डायरी के बारे में ही पूछ बैठा। मुझे नहीं पता था कि एलिसिया भी डायरी लिखा करती है, और तुम तो उसके डॉक्टर हो ना, तुम्हारी उससे इतनी दोस्ती कब हो गई कि उसने तुम्हें अपनी पर्सनल डायरी दे दी पढ़ने के लिए? और वैसे क्या लिखा क्या है उस डायरी के अंदर, मुझे बताओगे? ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन मर्डर से पहले की कई अहम बातें लिखी गई हैं उस डायरी के अंदर। वैसे पॉल, तुम तो मुझे कह रहे थे कि एलिसिया की शादी के बाद तुम उससे कभी नहीं मिले, लेकिन उसकी डायरी में तो लिखा है कि तुम उस हादसे वाली रात से कुछ दिन पहले उससे मिलने गए थे, तो तुम्हारा इस बारे में क्या कहना है? मेरे इतना कहते ही पॉल के चेहरे का रंग उड़ गया। उसने एक हल्की सी आवाज़ में कहा, क्या मैं वो डायरी देख सकता हूँ? मैंने मना कर दिया। तो पॉल मुझ पर आरोप लगाने लगा, मैं झूठा हूँ। मैंने उस पर दबाव बनाया तो वो मुझे पूरी बात बताने के लिए राज़ी हो गया, या यूँ कहें कि वो मुझे एक झूठी कहानी सुनाने लगा। डायरी में एलिसिया ने लिखा था कि उसने पॉल को पैसे दिए थे, लेकिन पॉल कह रहा था कि एलिसिया ने उसे कोई पैसे नहीं दिए। मैंने उससे पूछा कि क्या एलिसिया ने तुम्हें कभी बताया था कि कोई उस पर नज़र रख रहा हो? मैंने ये बात उससे बहुत सीरियसली बताई थी, लेकिन उसने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। वो कहने लगा कि एलिसिया शुरू से ही ऐसी रही है। हमारे घर में सिर्फ आंट लिंडा के ही ऑर्डर्स की आवाज़ आती थी। हम कभी एक दूसरे से हंसी मजाक या आराम से नॉर्मल इंसानों जैसी बातें नहीं किया करते थे। उसके पिता वेरॉन शुरू से ही कुछ अजीब तरह के आदमी थे, और एलिसिया की मॉम की मौत के बाद तो उनका पागलपन जैसे हद पार कर चुका था। इन सब बातों का उस पर बहुत गहरा असर पड़ा हो, इसलिए हो सकता है कि वो ऐसा बिहेव कर रही हो। उसके बाद मैंने अंधेरे में एक तीर चलाते हुए कहा, तानिया ने कहा था कि तुम मुझे एक ऐसी बात बताओगे जो तुम दोनों के अलावा कोई नहीं जानता। पॉल मेरे झांसे में आ गया और मुझे अपने घर बुलाया ताकि वो मुझे उसकी एक सीक्रेट जगह दिखा सके। अब हम पॉल की छत की तरफ जाने लगे। हम जैसे जैसे उसके घर की छत की तरफ बढ़ने लगे, अंधेरा और भी ज़्यादा गहराता गया। पॉल मेरा इंतज़ार करे बिना एक सांस में ऊपर चढ़ गया। छत पर बहुत ठंडी हवाएं चल रही थी। मैंने पलट कर देखा तो पॉल मेरी तरफ अपना हाथ ऐसे बढ़ा रहा था जैसे मानो वो मुझे नीचे गिराने वाला हो। लेकिन उसने मुझे अपनी तरफ खींचा, ये कहते हुए कि किनारों से दूर रहो, वहाँ फिसलन थोड़ी ज़्यादा है। उसके बाद उसने सिगरेट जलाई और एक मुझे भी दी और वेरॉन के बारे में बात करने लगा। वो कह रहा था कि उस दिन भी कुछ ऐसा ही मौसम हो रहा था। एलिसिया और मैं बचपन से यहाँ आया करते थे, वो अपने पागल पिता से और मैं आंट लिंडा से छुपने के लिए। उस दिन भी हम यहाँ इसलिए ही आए थे।
एलेसिया की मॉम की डेथ के बाद जब एलेसिया घर वापस आई तो हम दोनों यहीं बैठे थे और नीचे वेरॉन बहुत गुस्से में था। इसलिए नहीं कि हम कहीं मिल नहीं रहे थे, बल्कि इसलिए क्योंकि वो एलेसिया से ज़्यादा ईवा को चाहता था, उसकी वाइफ एलेसिया की मॉम ईवा, जिसकी मौत की वजह वो एलेसिया को मान रहा था। कम से कम वो यही समझता था मेरे हिसाब से तो। उस दिन उसने बहुत शराब पी ली थी और वो नशे में बार बार यही कहे जा रहा था कि ईवा तुम क्यों चली गई, काश तुम्हारी जगह एलेसिया मर जाती। एलेसिया को मर जाना चाहिए था, वो ज़िंदा क्यों है, वो मरी क्यों नहीं, वो जीना डिज़र्व नहीं करती है, वो मेरी खुशी को मार के आज खुद ज़िंदा है। उस वक्त मैं करीब सात आठ साल का रहा हूँगा और एलेसिया यही कोई दस साल की। इतना सुनते ही एलेसिया के मुंह से सिर्फ एक ही बात निकली, आपने मुझे मार दिया डैडी, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, आपने मुझे मार दिया। मैं लंदन के लिए वापस निकल गया था। मैं रास्ते भर यही सोच रहा था कि एक दस साल के बच्चे के दिमाग पर उन शब्दों ने क्या असर किया होगा, वो सब सुनने के बाद उसे कैसा लगा होगा। एक ऐसा बच्चा जो अपने सर्वाइवल के लिए जिस आदमी पर डिपेंड करता है वही उसके मर जाने की दुआ मांगता हो। ज़रूर वो बहुत टूट गई होगी, बिल्कुल एल्सेस्टिक की तरह, जैसे वो अपने पति के धोखा देने के बाद टूट गई थी। ज़रूर उस वक्त एलिसिया को बिल्कुल ऐसा ही महसूस हो रहा होगा। दस साल की उम्र से ही वो गुस्सा और नफ़रत उसमें रह रहे थे और एक दिन किसी बात से वो सब बाहर आ गए और उसी गुस्से और नफ़रत के आवेश में आकर एलिसिया ने अपने पति के सिर में पॉइंट ब्लैक रेंज से पांच गोलियां उतार दी। तो बस आज के लिए अब इतना ही। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए be safe, stay healthy and keep reading. Bye.